रिसर्च की माने तो सीसीयू और वेंटिलेटर के 25 प्रतिशत मरीजों पर कॉमन एंटीबायोटिक्स बेअसर हो चुकी है, तो 5 प्रतिशत बैक्टीरियल इन्फेक्शन में भी इन्होंने काम करना बंद कर दिया है।
और ये डराने वाले नतीजे आईसीएमआर की रिपोर्ट में सामने आए हैं, जिसमें बताया गया है कि कैसे निमोनिया, टाइफाइड और ब्लड इन्फेक्शन जैसी घातक बीमारियों में एंटीबायोटिक से ज्यादा फायदा नहीं मिल रहा है।
और इसकी वजह है उन दवाओं का ज्यादा इस्तेमाल। लोग मामूली सी बात पर सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर भी एंटीबायोटिक ले लेते हैं, जबकि वो बिना मेडिसिन के ठीक हो सकते हैं अगर वो चाहें।
नतीजा ये कि शरीर में मौजूद बैक्टीरिया खुद को म्यूटेट करके इन एंटीबायोटिक्स के खिलाफ रेजिस्टेंस पैदा कर लेता है, जिसके बाद उन बैक्टीरिया से होने वाले इन्फेक्शन में ये दवाएं बेअसर हो जाती हैं।
बिल्कुल, और ये तो वजह है कि द लैंसेट ने भी डेढ़ सौ से ज्यादा देशों में एक स्टडी किया और क्या पाया कि अगर लोगों ने ज्यादा दवा खाने की आदत नहीं बदली तो 2050 तक, ध्यान से सुनिएगा, 2050 तक करीब 20 लाख लोगों की मौत की वजह एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है, यानी कि एंटीबायोटिक का असर ना करना शरीर पर।
और यही नहीं, लगभग 80 लाख जान दवाओं के रेजिस्टेंस से जुड़ी बीमारियों से जा भी सकती है।
लेकिन मामला इतना बिगड़ने ही आखिर क्यों दिया जाए? बात बात पर दवा खाने की आखिर आदत क्यों डाली जाए? और इसकी शुरुआत आज से ही कीजिए इस आदत को बदलने की, क्योंकि आज बापू की जयंती भी है, जो खुद स्वस्थ रहने के लिए प्राकृतिक चिकित्सा का इस्तेमाल किया करते थे। और अब योग आयुर्वेद को घर घर तक पहुंचाने का जिम्मा योग गुरु Swami Ramdev ने उठा रखा है।
तो चलिए आज उनसे एक बार फिर नेचुरोपैथी के गुण सीखते हैं। बॉडी को बायोलॉजिकली एनर्जी बैलेंस कैसे करें ये गुण सीखते हैं, क्योंकि जब शरीर के त्रिदोष ही नहीं बिगड़ेंगे तो आधी जंग बीमारी से यूं ही हम जीत जाएंगे।